So welcome back to Aastha IAS. आप सभी का स्वागत है Aastha IAS के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। और आज हम लोग चूंकि अल्फ़ाबेट से हम लोग स्टार्ट किए हैं, तो आज हम लोग भोजपुर के बारे में स्टडी करने वाले हैं। कुछ इन्फॉर्मेशन हम लोग जानेंगे इस डिस्ट्रिक्ट के बारे में भी। तो देखते हैं डियर, यदि मैं बात करना चाहूँ भोजपुर डिस्ट्रिक्ट की स्थापना कब हुई थी एज अ इंट्रोडक्शन के तौर पे, तो डियर बिल्कुल क्लियर कंसेप्ट है हमारा। इनकेस मैंने मेंशन किया था 17 मार्च उन्नीस सौ बानवे को, याद है ना, शाहाबाद डिस्ट्रिक्ट को डिवाइड करके इनकेस इसको तीन डिस्ट्रिक्ट में डिवाइड किया गया था। फर्दर जो मैंने आपको मेंशन भी किया था, जिसमें हमारा एक बक्सर आया था, याद होगा सभी को। और इसके अलावा डियर इसमें हमारा बक्सर के अलावा हमारा रोहतास और भोजपुर, यही तीन डिस्ट्रिक्ट बने थे। शाहाबाद डिस्ट्रिक्ट मैं मेंशन अगेन करना चाहूंगा, Shahabad district, by dividing Shahabad district three district was created, तीन जिले बनाए गए थे। इसमें आपका मैंने कहा ना भोजपुर, रोहतास और आपका क्या था, बक्सर था। तो 17 मार्च उन्नीस सौ बानवे का गठन हुआ भोजपुर जिले का, आप देख पा रहे होंगे। और यदि मैं इसके कुछ बॉर्डर लाइन की बात करना चाहें डियर, तो इसके नॉर्थ में बलिया है, मेंशन हो रहा होगा आप सभी को। और बिहार का सारण डिस्ट्रिक्ट, सारण जिला भी नॉर्थ साइड में है। इसके ईस्ट साइड में डियर पटना है, आप कंसीडर कर रहे होंगे। और वेस्ट में विनो आपका बक्सर और साउथ में रोहतास और आपका अरवल है। तो ये भोजपुर जिले का कुछ बॉर्डर था जो मैंने एज अ मेंशन किया, आपके लिए जरूरी था ये इंफॉर्मेशन। नाउ आते हैं डियर नेक्स्ट सेगमेंट पे, और अब हम लोग बात करेंगे स्पेशल कुछ एक चार्ट के जरिए कि पंचायत की संख्या कितनी है भोजपुर में। तो जो पंचायत की संख्या है डियर वो आपका टोटल 228 है। यदि मैं बात करना चाहूं कि राजस्व ग्राम, गांवों की संख्या कितनी है राजस्व ग्राम, तो डियर वो आपका 1244 नंबर ऑफ विलेज विनो। विधानसभा जो निर्वाचन क्षेत्र है, विधानसभा जो कंस्टिट्यूएंसी है, वो डियर आपका टोटल यहाँ पे 7 है भोजपुर डिस्ट्रिक्ट की। और लोकसभा जो कंस्टिट्यूएंसी है डियर वो आपका एक है, और वो क्या है आपका आरा है। यदि मैं बात करना चाहूं भाई यहाँ की कुछ मेन लैंग्वेज क्या है भाई, तो यहाँ की जो मेन लैंग्वेज है।
मेन लैंग्वेज यहाँ पे डियर आपका हिंदी, भोजपुरी, उर्दू भी मेंशन होता है यहाँ पे। ये मुख्य भाषा है, मेन लैंग्वेज है भोजपुर डिस्ट्रिक्ट का। और हम अगेन बात करना चाहेंगे डियर इसके एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन को लेकर के, इसका जो प्रशासनिक विभाजन है उसकी बात करना चाहें डियर, तो जो हेड क्वार्टर है, जो मुख्यालय है वो आरा है। प्रमंडल डिवीजन की बात करना चाहें तो वो पटना है। और सब डिवीजन जो अनुमंडल है वो डियर आपका आरा और जगदीशपुर और पीरो, ये तीन है सब डिवीजन। आरा है, जगदीशपुर और का आपका पीरो, ये डियर सब डिवीजन है, अनुमंडल है भोजपुर डिस्ट्रिक्ट का। अब बात करेंगे डियर इस जिले के भौगोलिक तथ्य को लेकर के, ज्योग्राफिकल फैक्ट को लेकर के, तो यहाँ पे हम लोग कंसीडर करते हैं इसके ज्योग्राफिकल फैक्ट। इन केस आपके भोजपुर डिस्ट्रिक्ट का आपको सीन हो रहा होगा भौगोलिक तथ्य, ज्योग्राफिकल फैक्ट। इसमें मैंने एरिया कंसीडर किया है, जो क्षेत्रफल है वो आपका चौबीस सौ चौहत्तर किलोमीटर स्क्वायर। एवरेज रेनफॉल जो है वो ग्यारह सौ छियासठ पॉइंट टू मिमी, ये औसत वर्षा है। समुद्र तल से जो इसकी ऊंचाई है, समुद्र तल से इसकी जो ऊंचाई है, height above the sea level, आप देख पा रहे होंगे एक सौ तिरानवे मीटर है। सॉइल की जो प्रकृति है, मृदा का जो नेचर है इनकेस देखा जाए तो वो डियर आपका बांगर सॉइल है, बांगर मृदा है। और यहाँ की प्रमुख फसलें जो मेजर क्रॉप्स है डियर, इसमें वीट और आपका धान, ये यहाँ की प्रमुख फसलें हैं, मेजर क्रॉप्स हैं भोजपुर डिस्ट्रिक्ट का। साथ में यदि हम कहना चाहें प्रमुख नदी, तो डियर एक तो आपका गंगा और दूसरा डियर आपका सोन, ये मेजर रिवर है भोजपुर डिस्ट्रिक्ट का। अब बात करते हैं डियर इस जिले के कुछ जनसंख्या के बारे में, जन-, जनसंख्या संबंधित कुछ कंसेप्ट डियर यहाँ पे मेंशन करेंगे हम दो हज़ार ग्यारह से, और टोटल जो पॉपुलेशन है, पूरी जो जनसंख्या है डियर वो सत्ताईस लाख अट्ठाईस हजार चार सौ सात है। ये टोटल पॉपुलेशन है भोजपुर डिस्ट्रिक्ट का, भोजपुर जिले का। साथ में जो डिकेडल ग्रोथ रेट है, जो दशकीय वृद्धि दर है डियर, वो इक्कीस पॉइंट सिक्स परसेंट है। ये डिकेडल ग्रोथ रेट है।
इनकेस में कहना चाहूं सेक्स रेशियो लिंगानुपात, तो 907 फीमेल पर नंबर ऑफ जो मेल है वो क्या है, 1000, ध्यान देना। और लिटरेसी रेट जो साक्षरता दर है वो आपका 70.5% है। इसमें मेल लिटरेसी रेट जो पुरुष साक्षरता दर है डियर वो आपका 21.7% और फीमेल जो लिटरेसी रेट है भोजपुर डिस्ट्रिक्ट का, ये भी बिल्कुल कंसीडर करिएगा, फीमेल का डियर 58% है, मैंने यहाँ पे मेंशन किया हुआ है। अब बात करते हैं डियर इस जिले के बारे में और कुछ इंफॉर्मेशन वगैरह। तो यहाँ की जो मेजर इंडस्ट्री है, जो प्रमुख उद्योग हैं, इसमें डियर राइस मिल हो गया आपका, पैडी मिल, धान का मिल, इनकेस लेदर इंडस्ट्री है आपका, तंबाकू उद्योग हो गया, और ऑयल मिल, तेल के मिल वगैरह भी यहाँ पे आपको देखने को मिलते हैं भोजपुर डिस्ट्रिक्ट में, भोजपुर जिले में। और नेक्स्ट बात करेंगे हम इस जिले के बारे में, यानी यहाँ का कहीं ना कहीं ये इकॉनमी है। सीनिक स्पॉट्स जो दर्शनीय स्थल हैं, इसमें जगदीशपुर, अरण्य देवी का मंदिर, कुंवर सिंह संग्रहालय, कोइलवरी और अब्दुल बारी पुल, ये यहाँ के दर्शनीय स्थल में कंसीडर किए जाते हैं। ये कुछ भोजपुर डिस्ट्रिक्ट का इनकेस मैं कहना चाहूँ दर्शनीय स्थल थे। और मेन कंसेप्ट तो आप बिल्कुल कंसीडर कर लिए हो। ये कुछ पंचायत की संख्या, कुछ आपके प्रखंड की संख्या जो आपके लिए ज़रूरी था जान लेना। तो इस तरीके से डियर हमने हर एक डिस्ट्रिक्ट के बारे में हमें पढ़ना है, जानना है इंफॉर्मेशन के तौर पे, जो हमारे लिए बिल्कुल ज़रूरी है और उसे हमें कंसीडर करना ही करना है डियर, ध्यान देना। इसी क्रम में हम लोग नेक्स्ट डे नए डिस्ट्रिक्ट के बारे में बात करेंगे, चर्चा करेंगे। और जो भी स्टूडेंट अपने डिस्ट्रिक्ट के बारे में कुछ आइडिया देना चाहे, कुछ और भी कंसेप्ट शेयर करना चाहे नाम से रिलेटेड या कुछ और उसकी यूनिक इंफॉर्मेशन अपने डिस्ट्रिक्ट के बारे में जहाँ से वो बिलोंग करता है, तो वो आप दिए गए व्हाट्सअप नंबर पे अपने कंसेप्ट जो भी आप लिखेंगे उसको आप व्हाट्सअप कर दीजिएगा, नाम सहित मेंशन करिएगा। मुझे यूनिक लगेगा तो मैं आपका नाम भी इनकेस सेशन लेते वक्त लूँगा। कहीं ना कहीं आप लोग अपने डिस्ट्रिक्ट के बारे में जो भी इंफॉर्मेशन कुछ और भी एक्स्ट्रा आप जानते हो आप जरूर शेयर करिएगा इस दिए गए नंबर पे। ठीक है डियर, फिर मिलते हैं नेक्स्ट डे एक नए वीडियो के साथ। Thank you.